जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी उपाय के बारे में बताएंगे, लौंग के ऐसे टोटके के बारे में बताएंगे, यदि आप इसको करेंगे तो आपका बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपने लौंग के इस टोटके को करना कैसे है। आजकल हम सब के कोई ना कोई दुश्मन जरूर होता है। हमारे अपने जानने वाले दुश्मन होते हैं, कुछ दुश्मन हमारे बिना जानने वाले होते हैं। हम कहीं जॉब करते हैं तो जॉब पर दुश्मन पैदा हो जाते हैं क्योंकि वो आपकी तरक्की से जलते हैं। कहीं हम बिजनेस करते हैं तो हमारे बिजनेस के आसपास ही कुछ दुश्मन पैदा हो जाते हैं जो हमारा बिजनेस से जलते हैं। और वैसे भी जब भी आप ग्रो करते हैं तो कुछ दुश्मन तो पैदा हो ही जाते हैं जो आपके हर काम में टांग अड़ाते हैं। वो ये चाहते हैं कि आपको हमेशा झुकना पड़े, आपके व्यापार में तरक्की ना हो, आपको हमेशा तंगी का सामना करना पड़े। जब आप तंग होंगे तो वो खुश होंगे और जब आप खुश होंगे तो वो दुखी होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उन सब दुश्मनों का इलाज बताएंगे कि आपने उन दुश्मनों का इलाज करना कैसे है। और दोस्तों, वो दुश्मन खुद आपके सामने घुटने टेक देगा, उसके दिमाग से वो दुश्मनी वाली बात ही निकल जाएगी। बस आपने लौंग का उपाय करना है। और दोस्तों, लौंग के उपाय बेहद अधिक चमत्कारिक होते हैं। लौंग के उपाय कभी भी खाली नहीं जाते। और इस उपाय को तो आपने वैसे भी शनिवार के दिन करना है। और शनिवार के दिन आप जो उपाय करते हैं, जो भी टोटका करते हैं, वो कभी खाली नहीं जाता, उसका परिणाम जरूर आता है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपने ये उपाय करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, सात लौंग लेनी है और जो लौंग लेनी है वो आपने साफ सुथरी लौंग लेनी है, फूल वाली लौंग लेनी है, कहीं से कटी फटी लौंग नहीं होनी चाहिए, वो फूल वाली साबुत लौंग होनी चाहिए। और वो आपने सात लेनी है। सात लौंग लेके ये उपाय आपने शनिवार की रात को करना है। आप शनिवार की रात को उन सात लौंग को एक मुट्ठी में भर लीजिए और आपका जो भी दुश्मन है उसका नाम लीजिए। जैसे आपका दुश्मन कोई भी हो, पंकज, राजीव, कोई भी आपका दुश्मन हो, जैसे आपका दुश्मन का नाम पंकज है हम मान लेते हैं, तो आपने क्या करना है, उन लौंग को मुट्ठी में भरना है और अपने मन में पंकज का नाम लेना है और उन लौंग पर फूंक मारनी है पंकज का नाम लेने के बाद। ऐसा आपने इक्कीस बार करना है। जैसे पंकज पंकज, ऐसे आप फूक मारेंगे उस नाम को लेने के बाद, और वो नाम आपने अपने मन मन में ही लेना है और आपने ऐसा 21 बार करना है। और 21 बार करने के बाद अगले दिन आप जब शनिवार को ये उपाय करेंगे तो उससे अगले दिन आपने रविवार के दिन वो जो सात लौंग थी जिन पे आपने अपने दुश्मन का नाम लेकर फूक मारी थी, उनको आपने जला देना है। आप उनको अपनी छत पर जला दीजिए, कहीं भी बाहर जला दीजिए। आपने बस इस उपाय को करना है और ये उपाय आपने कम से कम तीन शनिवार को करना है। तीन शनिवार से लेकर आप सात शनिवार तक लगातार यदि आप इस उपाय को करेंगे तो आपका दुश्मन आपके आगे घुटने टेक देगा। और इस उपाय को, इस टोटके को करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब भी आप ये टोटका करें तो आप बिल्कुल चुप रहें, आपने कुछ भी इसके अलावा बोलना नहीं, अपने मन मन में अपने शत्रु का नाम लेना है और फूंक मारनी है। इसके अलावा आपने कुछ भी बोलना नहीं है। और आपने इस उपाय को किया, आपने इस उपाय के बारे में भी अपने किसी यार दोस्त को, अपने किसी घर के सदस्य को बताना नहीं है, क्योंकि कोई भी टोटका होता है यदि आप उसके बारे में बताएंगे तो वो टोटका काम नहीं करता है। किसी भी टोटके को अपनाने से पहली शर्त यही होती है कि आप उस टोटके के बारे में किसी को नहीं बताएंगे, चाहे इवन वो आपके घर का कोई सदस्य हो या आपका कोई दोस्त हो, चाहे वो कितना भी खास हो, और आपने टोटके को चुपचाप करना है। यदि आप तीन से लेकर सात शनिवार को इस उपाय को करेंगे, इस टोटके को अपनाएंगे, तो चाहे आपका दुश्मन कितना भी बड़े से बड़ा हो, कितनी भी वो ताकत रखता हो, कितना भी अमीर हो, वो भी दोस्तों आपके सामने घुटने टेक देगा। आप इस उपाय को कीजिए और अपने लिए फायदा उठाइए। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें comment बॉक्स में मैसेज कर कर जरूर बताइए, और यदि आप भी ऐसा कुछ अलग से उपाय अपनाते हैं तो हमें उसके बारे में जरूर बताइए। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।